हेलो दोस्तों, नमस्ते, राम राम, कैसे हैं आप सब? मैं हूं उषा सैनी। और दोस्तों, ये मैंने जैकेट जो शुरू की थी, इसका ये वाला जो बॉर्डर है, ये तो मैंने इससे पहली वीडियो में आपको बताया था कैसे मैंने ये बनाया है, शुरू किया है। और ये मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी जैकेट। अब मैंने इसमें बॉर्डर कौन सा बनाया है, ये देखिए, ये वाला बॉर्डर मैंने इसमें बनाया है और इसी का ही मैंने पट्टी के लिए फंदे रखे हैं। जैसा ये आप नीचे देख रहे हैं डिज़ाइन बॉर्डर का, इसी डिज़ाइन की मैं ऊपर पट्टी चलाऊंगी। और इसकी जो पॉकेट बनाऊंगी मैं, वो साइड वाली पॉकेट बनाऊंगी, क्योंकि दोस्तों मेरे को बहुत सारे कमेंट आए थे। मैंने पहले कार्डिगन डाला था एक और उसकी पॉकेट थी साइड वाली, और बहुत सी मेरी बहनों ने कमेंट किए थे कि साइड की पॉकेट डालने का तरीका बताइए, कैसे आपने ये बनाई है। तो जब मैं इसकी पॉकेट बनाऊंगी तो उसकी वीडियो भी शेयर करूंगी, ये स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगी, क्योंकि इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, एक ही वीडियो में दिखानी जैकेट मुश्किल हो जाएगी। और धीरे धीरे जैसे जैसे ये तैयार होगी, आज इसकी दूसरी वीडियो डालूंगी मैं, ये दूसरा स्टेप होगा, ये डिज़ाइन कैसे बनाया है मैंने। और आपको अच्छा लगे तो दोस्तों मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लेना। और अब बनाएंगे डिज़ाइन। फंदे तो मैंने आपको बता ही दिए थे कितने डाले हैं। इसमें मैंने आगे वाले जो पीस हैं फ्रंट वाले, उस उनमें साठ साठ फंदे हैं दोनों में, और पट्टी के अलग से हैं। मैंने टोटल पैंसठ फंदे डाले हैं और पट्टी के अलग से मैंने इसी में ही एडजस्ट कर लिए। और बैक में जो हैं इसमें 120 फंदे हैं, 120 120 बैक में डाले हैं। और ये बैक का बॉर्डर है इसका, और ये है इसका एक फ्रंट साइड बॉर्डर जो मैंने अभी दिखाया आपको। और अब मैं इसमें बनाऊंगी, ये बॉर्डर सिखाऊंगी आपको कैसे बनाया है। और इसमें पट्टी इधर बनाई है, अब इसमें पट्टी यहाँ बनेगी। इसमें ये पट्टी बनाई है तो इसमें इधर पट्टी बनेगी। ये देखिए ऐसे है ये सीधा, इसमें इधर पट्टी शुरू होगी। और ये पट्टी कैसे शुरू होती है ये देखिए, ये मैंने बॉर्डर बनाने के बाद इसमें ये देखिए इधर से सीधा है ये बॉर्डर बनाने के बाद इसमें मैंने चार सिलाई बनाई है, ये दो लाइनें उल्टी उल्टी, और तीसरी लाइन भी इधर उल्टी बनाई है, इधर से सीधा। जब हम ये डिज़ाइन शुरू करें तो उल्टी साइड से ये सीधा होना चाहिए। ये देखिए ये उल्टी साइड है इसकी, इधर से ये दो लाइन ये वाली है उल्टी और एक इधर तीसरी भी उल्टी है, इधर सीधा नज़र आना चाहिए जब हम ये डिज़ाइन शुरू करें। ये देखिए पर एक फंदा मैंने बिना बनाया ले लिया। अब जो दो फंदे हैं दो फंदे हम ऐसे बनाएँगे, ये देखिए दोनों को एक बार बना लिया। अब हमें एक इसमें ऐसे लपेट करना है और एक बार फिर बना लेना है ऐसे। फिर हमें ये जो दो फंदे देख रहे हैं इनमें से एक फंदा बनाना है। ये देखिए अब ये दो में से चार फंदे हो गए हैं। हर बार हमें ऐसे ही रिपीट करना है, दो फंदे लेने हैं और एक बार ऐसे बना लेना है, फिर ऐसे लपेट करना है और एक बार फिर दोनों को बनाना है और फिर एक फंदा आगे वाला, ये वाला एक बार और बना लेना है। एक बार आप ध्यान से देख लें, दो फंदे लिए मैंने, दोनों को उल्टे बना लिए एक साथ, फिर ये ऐसे लपेट कर लिया इस पर, फिर दोनों को फिर एक बार बना लिया और फिर एक फंदा जो है ये वाला सिंगल बना लिया। और ये हमें उल्टी साइड से बनाना है, सीधी साइड हमारी इधर होगी। हर बार हमें ऐसे ही रिपीट करना है। अब मैं ये पूरी सिलाई बना लेती हूँ ऐसे ही उल्टी, और फिर आपको जो सेकंड लाइन होगी डिज़ाइन की फिर वो दिखाऊंगी। एक बार आप और ध्यान से देख लें, ये दो फंदे लिए, ऐसे एक लपेट कर लिया, दो फंदे बनाने के बाद ऐसे एक लपेट कर लिया, फिर ये दो बना लिए और फिर एक सिंगल बना लिया, ये ऐसे। तो ये दो से चार फंदे हमारे हो, हो गए ऐसे, एक लपेट ऐसे कर लिया, ये देखिए, फिर दोनों को बना लिया और फिर एक बार सिंगल बना लिया। तो ये दो से चार फंदे हमारे बन जाते हैं। और ये वाला फंदा हम साइड वाला लेंगे सिंगल सीधा प्लेन, जिसकी जो साइड में हमेशा हम एक फंदा प्लेन लेते हैं। अब इसकी सीधी सिलाई है, ये इसकी सीधी रो है सेकंड, ये देखिए। अब इसमें हमें क्या करना है, ये इसी में ही मैं पट्टी के भी रखूँगी और सीधी सिलाई में हमें क्या तरीका है इसका बनाने का।
एक फंदा हम ये प्लेन ले लेंगे, उसके बाद एक फंदा हम उल्टा बनाएंगे, पहला फंदा, और ये धागा पीछे करके तीन फंदे हम इसके सीधे बनाएंगे ऐसे। फिर हम धागा आगे करेंगे, पहला फंदा उल्टा बनाएंगे और तीन फंदे हम बनाएंगे सीधे। सीधे फंदे हम इधर से नहीं बनाएंगे, ये हम बनाएंगे इधर से ऐसे। फिर पहला फंदा हम उल्टा लेंगे, फिर धागा पीछे करके सीधे फंदे हम ऐसे बनाएंगे इस तरीके से। अब हमें ये पूरी सिलाई ऐसे ही बनानी है। डिजाइन की ये दूसरी सिलाई है। ये पूरी सिलाई बनाने के बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि दूसरी तीसरी सिलाई को कैसे बनाना है। ये मैं बना लेती हूँ। अब ये दूसरी सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई डिज़ाइन की। अब हमारी तीसरी सिलाई हमें कैसे बनानी है, तीसरी सिलाई ये उल्टी साइड से हमें उल्टी ही बनानी है।
जिधर हमारा डिज़ाइन है, ये देखिए, जिधर हमारा डिज़ाइन है इधर ये सीधी आएगी। अब ये पूरी सिलाई बनाने के बाद फिर दिखाती हूँ मैं आपको। पूरी सिलाई मुझे उल्टी बनानी है, उल्टी साइड से। अब ये उल्टी साइड से हमारी सिलाई कंप्लीट हो गई। अब ये सीधी साइड से, अब मुझे सीधी साइड से ये दो लाइनें उल्टी उल्टी बनानी है। जैसे ये देखिए, ये डिज़ाइन बनने के बाद, ये वाला डिज़ाइन बनाने के बाद मैंने इसमें ए, एक ये लाइन और एक ये लाइन, अब ये टोटल चार सिलाई बनेंगी इसमें। एक मैंने बना ली सीधी, अब मुझे एक उल्टी इधर से उल्टी बनाऊंगी तो दूसरी साइड से वो सीधी बनेगी, फिर एक उल्टी बनेगी, फिर सीधी। अब चार सिलाई मुझे उल्टी सीधी बनानी है और चार सिलाई उल्टी सीधी बनाने के बाद फिर मैं दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, अभी मैंने इसमें दो लाइनें उल्टी कर ली इधर। अब इसमें आगे क्या डिज़ाइन डालूंगी मैं और पॉकेट की कटिंग कैसे इसकी कटिंग होगी पॉकेट की कितने ऊपर बनाने के बाद, ये मैं अगली वीडियो में शेयर करूंगी, ये जैसे ही तैयार होगी। और दोस्तों कमेंट में लिखकर ज़रूर बताना, आपको कुछ भी पूछना हो इससे संबंधित आप मुझे कमेंट में बता देना, मैं उसी तरीके से अगली वीडियो फिर डाल दूँगी और उसी में ही मैं आपको बता दूँगी जो भी आपको पूछना होगा। और इसी डिज़ाइन की इसमें मैं पट्टी चलाऊंगी आगे। ये जो आप डिज़ाइन देख रहे हैं ये वाला, इसी की पट्टी ऊपर चलेगी। इधर से जब मैं जेब की कटिंग करूंगी, ऊपर कटिंग नहीं करनी, इसमें साइड में से जेब बनेगी साइड वाली, तो बॉर्डर शुरू करूंगी। और डिज़ाइन कौन सा शुरू करना है वो आग, अगली वीडियो में। और इससे पहले की जो बॉर्डर वाली वीडियो है, इसके बॉर्डर की मैं लिंक इसमें लगा दूंगी, आप वो भी देख सकते हैं। और दोस्तों कैसा लगा मेरा ये बॉर्डर का बनाने का तरीका और बार्डर डिज़ाइन, और कमेंट में लिखकर आप मुझे ज़रूर बताना। और आज की थी मेरी यही वीडियो।